हाय एवरीवन, सभी का स्वागत है Apni Kaksha में। आज के क्लास में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ Aunt Jennifer's Tigers, which is written by Adrienne Rich. हमारी एड्रीन रिच इस पोम में आप लोगों को बताना चाहती हैं कि कैसे कोई भी औरत, कोई भी वुमन अपनी मैरिज लाइफ में कैसे खुश है या फिर खुश नहीं है। आपने भी देखा होगा, इनफैक्ट रूरल एरियाज़ में आज, आज भी ऐसा ही होता है जहाँ पर एक औरत को फ्रीडम नहीं मिलती है, राइट? वो अपनी मर्जी का कुछ नहीं कर पाती है। इनफैक्ट मॉडर्न, मॉडर्न लाइफस्टाइल में भी कुछ औरतें बहुत सप्रेस्ड हैं। क्यों है? क्योंकि मे बी उनके हस्बैंड्स उनको फ्रीली नहीं जीने दे रहे हैं, मे बी फ्रीली उनको मूव नहीं करने दे रहे हैं, राइट? यही टॉपिक हम लोग आज इस पोम में उठाने वाले हैं और ये टॉपिक हम किसने उठाया है? एड्रीन रिच ने उठाया है through the poem Aunt Jennifer's Tiger. इसके पोएट एड्रीन रिच के बारे में हम सबसे पहले पढ़ेंगे और उसके बाद मैं आप लोगों को डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड करूंगी। It is a very very short poem, okay, and you people will enjoy while reading this poem also. शुरुआत करेंगे हमारे पोएट से, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि आप लोगों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स अवेलेबल हैं, which is a one stop solution for you all, right? और आप जानते हैं कि अभी तक हमारे सारे के सारे चैप्टर्स, सारी पोएट्रीज अपलोड हो चुकी हैं हमारे चैनल पर। फ्लेमिंगो के सारे के सारे चैप्टर्स ले लो आप लोग, जैसा कि देख सकते हैं आप लोग। विस्टास के सारे के सारे चैप्टर्स देख लो आप लोग, ठीक है, उनके नोट्स देख लग सकते हैं आप लोग सभी के सभी, ओके। तो ये सभी चीज़ें आप लोगों को इस चैनल पर मिल जाएगी, which is going to help you a lot for your boards preparation. So all the best everyone. शुरुआत करते हैं जल्दी से हमारे पोएट के बारे में पढ़ेंगे कि Adrienne Rich was born in you know USA, okay, in the year 1929, okay. अब वो ना बहुत ही प्रेजेंट डे विमेन के बारे में बहुत बात करती थी, वो किन उलझनों में फंसी हुए हैं, जैसे कि एक स्पाइडर का वेब होता है, ठीक है, वैसे ही उनके अकॉर्डिंग एक औरत जो है ना आफ्टर मैरिज उस वेब में फंस जाती है, right everyone. And the poet is also not saying कि हर औरत फंस जाती है, ओके। ये हम किसकी आंट जेनिफर के थ्रू हम उन औरतों के बारे में पढ़ेंगे जो लोग अपनी लाइफ में और अपनी मैरिज लाइफ से they are not satisfied, they are not happy, ठीक है। Okay, now the poem Aunt Jennifer's Tigers addresses the constraints of married life a woman experiences, right? जैसा कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि यार एक शादीशुदा औरत ना कुछ कुछ खुश होती है, ऐसा नहीं है कि 100% women are not satisfied. कुछ ratio of a women, they are not happy, they are not content with their life, क्योंकि मे बी उनके लाइफ में वो जो प्रॉब्लम्स आ जाती है ना, वो रिस्ट्रिक्शंस जो आ जाती है ना, वो उनको अच्छी नहीं लगती है। और हमारी जो आंट जेनिफर है ना, वो भी she is also not enjoying her life, you know why? And उन्होंने जिस जो लाइफ वो जीना चाहती हैं वो लाइफ उन्होंने अपने टाइगर के थ्रू बताई है, राइट एवरीवन। तो जानते हैं, समझते हैं इस पोएट्री को।
ये तीन पैराग्राफ में हमारी पूरी की पूरी पोएट्री है जो कि हमारी, अ, एड्रीन रिच ने समझाई है, क्योंकि हमारी जो आंट जेनिफर है ना, she is not happy, और वो जिस तरीके से जीना चाहती हैं वो उन्होंने हमारे इस टाइगर के थ्रू समझाया है। स्टार्ट करें जल्दी से। Will read few lines for you and then will make you understand. Concentration रखना और पढ़ते हैं जल्दी से। Aunt Jennifer's tigers prance across a screen. जो आंट जेनिफर है ना, उनका जो टाइगर है ना, वो उनकी स्क्रीन पर बेसिकली वो एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं किसी क्लोथ पर, अ पीस ऑफ क्लोथ पर वो एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं, तो उन्होंने उसको स्क्रीन बोला है। तो आपकी स्क्रीन पर अभी टाइगर वॉक करता हुआ दिखेगा आपको, राइट? तो वो यही समझाना चाह रहे हैं कि आंट जेनिफर जिस पर एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं, जो उनकी स्क्रीन है वो उस पर मूव कर रहा है, वो ऐसी एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं, उस पर दिख रहा है। आप उस, अ, एम्ब्रॉयडरी को देखेंगे तो आपको फील होगा कि दैट ये मूविंग पोजीशन में है tiger. Bright topaz denizens of a world of green. अब वो जिस तरह से वो एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं उसमें वो दिखा रहे हैं कि जो हमारे टाइगर है ना वो बहुत ब्राइट है, येलोइश कलर है, denizens of a world of green. Basically इसका मतलब है कि वो एक पर्टिकुलर प्लेस पर रहते हैं और उनकी एक पर्टिकुलर प्लेस है, डेनिजन्स मतलब of a world of green, और उनकी जो जगह है उनकी वो कौन सी है, वर्ल्ड ऑफ ग्रीन है, that means forest है। अब आप इन दो लाइनों से ही इतना समझ गए होंगे कि अभी हम क्या आंट जेनिफर के टाइगर के बारे में बात कर रहे हैं, उनकी क्वालिटीज पता चल रही है हमको। They do not fear the man beneath the tree. As you all know, जो हमारे टाइगर्स होते हैं वो किसी से डरते नहीं हैं, ठीक है। बचपन में आपने सुना होगा शेर पकड़ के लाएगा, टाइगर पकड़ के लाएगा, डरेगा तो नहीं, डर जाते हैं हम लोग, राइट? सुना है बचपन में बहुत खेला भी है, सो वही अभी भी है, हम लोग डरते हैं, right? We all are scared of tigers, लेकिन टाइगर्स आदमी से, इंसान से नहीं डरते हैं। They do not fear the man beneath the tree, उनको डर नहीं लगता उन आदमियों से, right? They pace, basically slow walk होती है, they pace in sleek chivalric certainty. Now अब यहाँ पर you know शिवलरिक का मतलब you all know bold होता है, राइट? तो वो कह रहे हैं कि जो टाइगर है ना वो स्लोली वॉक करता है। अब आप अपनी स्क्रीन पर देखेंगे टाइगर फिर से वॉक कर रहा है, ठीक है, और बड़े बोल्ड, बहुत शिवलरिक वे में वॉक कर रहा है, वो किसी से नहीं डरता। अब इन चार लाइनों में क्या आपको इतना समझ आया कि हमने किसके कैरेक्टर्स, किसके फीचर्स समझे हैं? हमने हमारे टाइगर के फीचर्स समझे हैं, राइट एवरीवन? क्या क्या समझा कि जो टाइगर है वो स्क्रीन पर वॉक करते हुए दिखाया है, ब्राइट येलोइश कलर है, you also know this, okay. उनकी बताया, बताया है कि उनकी पर्टिकुलर प्लेस क्या है, फॉरेस्ट है। उनको बताया है कि वो डरते नहीं है, they are fearless, आ, इंसानों से नहीं डरते, आदमियों से नहीं डरते, और बताया है कि वो कितने बोल्ड हैं, राइट। फ्यूरियस तो वो होते ही हैं। ये चार पैराग्राफ, चार लाइनें आप लोगों को समझ आ गई। Uh, now we will read second paragraph. Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wool find even the ivory needle hard to pull. The massive weight of uncle's wedding band sits heavily upon Aunt Jennifer's hand. अब दो दो लाइनें करके समझाती हूँ आपको। अब देखो, अब आपने देखा कि फर्स्ट फोर लाइंस में हमने किसके बारे में पढ़ा? हमने पढ़ा हमारे टाइगर के बारे में, आंट जेनिफर के, राइट। अब सेकंड पैराग्राफ में, ठीक है, अब सेकंड पैराग्राफ में हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? अब हम सेकंड पैराग्राफ में आंट जेनिफर के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wools. मैंने ऐसे क्यों किया? क्योंकि जब वो एम्ब्रॉयडरी कर रही है ना तो उनके हाथ भी ना ऐसे कपकपा रहे हैं, ठीक है, वो काम नहीं कर पा रही हैं वो। Find even the ivory needle hard to pull. वो जो अब सुई होती है ना, आप लोगों ने मम्मा को अपनी, अपनी ग्रैंड मदर को, किसी को तो देखा होगा कभी सिलते हुए कोई भी कपड़ा, राइट। तो अब हमारी आंट जेनिफर से वो सुई भी नहीं उठाई जा रही, वो भी मुश्किल हो रही है। आप इमेजिन करो क्यों मुश्किल हो रही है, क्योंकि वो जो उनके अंक, उनके पति देव हैं, उनके जो you know जो मैसिव वेट है ना उनकी रिंग का, कौन सी एंगेजमेंट रिंग पहनाई जाती है इस फिंगर में, क्यों पहनाई जाती है? क्योंकि कहते हैं दिल से कनेक्टेड होती है। लेकिन उनकी ये जो रिंग है वो बहुत हैवी है, जिस वजह से वो एम्ब्रॉयडरी भी नहीं कर पा रही, इतना हाथ भारी हो रहा है उनके लिए। इसका मतलब उनके दिल पे कितना बड़ा बोझ है ये शादी। उसके मतलब कि वो बस इस रिंग को निकाल के फेंक देना चाहती है, उस मंगलसूत्र को निकाल के फेंक देना चाहती है कि नहीं, I don't want to live ये लाइफ, उनको नहीं चाहिए ऐसी शादी, उनको फ्री होना है, just like the tiger that she is drawing, that she is embroidering, right. तो वो कह रहे हैं कि the massive weight of uncle's wedding band sits heavily upon, uh, upon Aunt Jennifer's hand, कि उन आंट जेनिफर के हाथ में ना वो इत-, ऐसे बैठ गई है वो रिंग कि उनके लिए इतनी ज्यादा मुश्किल हो रही है कि वो एम्ब्रॉयडरी करने में उनको आसानी नहीं हो पा रही है। वो एक, एक नीडल या लाइट वेट होती है, फूक मारो उड़ जाएगी, लेकिन उनसे वो भी नहीं हो पा रही क्योंकि उनसे ना you know बहुत मुश्किल हो रहा है उनके लिए, वो वज-, वो सहन नहीं हो पा रहा उनसे, ये रिश्-, उनको ये रिश्ता बहुत भारी पड़ रहा है बेसिकली।
अब हमने समझा पैराग्राफ वन में हमने टाइगर के बारे में पढ़ा, जिस तरीके से वो जीना चाहती हैं, that means freely. Second paragraph में हमने आंट जेनिफर के बारे में पढ़ा और इस पैराग्राफ में आपने ये समझा कि वो कैसे लाइफ में बहुत दुखी हैं, बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं है और वो बस भाग जाना चाहती हैं इस शादी के नाम से भी, बट वो फंसी पड़ी हैं उस रिंग के वजह से, उस शादी के नाम के वजह से, उस रिस्पॉन्सिबिलिटीज में फंसी पड़ी है, but she wants to live freely like a tiger who lives freely in the forest. Understood? Now we'll jump on to the third paragraph. When aunt is dead, her terrified hands will lie. अब आप ये देखो, पहले में हमने टाइगर पढ़ा, दूसरे में हमने आंट जेनिफर पढ़ा, अब तीसरे में आंट जेनिफर की मृत्यु के डेड डेथ के बारे में पढ़ने वाले हैं। छोटी सी पोम है और उसी में उन्होंने तीन तीन चीजें दिखा दी है, फेजेस एक एक पैराग्राफ में बदल दिए उन्होंने, अपने अपने इमोशंस जाहिर कर दिए हैं। When aunt is dead, her terrified hands will lie, still ringed with ordeals she was mastered by. The tigers in the panel that she made will go on prancing, proud and unafraid. So, अब थर्ड पैराग्राफ में आप ये समझें कि अब वो बात कर रहे हैं कि जब आंट हमारी मर जाएगी, when aunt is dead, अब उनके जो टेरिफाइड हैंड्स थे ना, वो जो डरे हुए हैंड्स थे, जो उनसे काम भी नहीं कर पा रही थी जिन हाथों से, वो बस ऐसे लाए हो जाएंगे, वो गिर जाएंगे, बेजान हो जाएंगे। वो, वो हाथ तो बेजान हो जाएगा, लेकिन उनके हाथों में वो अंगूठी अभी भी फंसी पड़ी होगी। वो रिंग, वो एंगेजमेंट रिंग, वो शादी का नाम, वो अंकल की जो वेडिंग बैंड है, वो अभी भी उनके, you know, जो औरत होती है ना, when she dies, she never dies with the name of her father. वो हमेशा उनकी डेथ होती है with the name of a husband. अपने पति के नाम से डेथ होती है कि ये तो इसकी बीवी थी। तो that's what Adrienne Rich is trying to explain through this poetry कि अब हमारी एंट जब मर भी जाएंगी ना, तब भी उनके हाथ ऐसे ले, you know, it will lie, वो गिर जाएंगे, बेजान हो जाएंगे, बट उनके हाथ में जो फिंगर है ना, अभी भी वो किसकी बीवी कहलाएंगी, उस अंकल की बीवी कहलाएंगी जो कि जिस शादी से वो सेटिस्फाइड ही नहीं थी कभी। वो तो उसी बोझ के साथ मर गई हैं, लेकिन the tigers in the panel that she made, लेकिन उस एम्ब्रॉयडरी पर, जो उस स्क्रीन पर उन्होंने वो टाइगर को ड्रॉ करा था, राइट, जिस स्क्रीन पर उन्होंने वो टाइगर को जो ड्रॉ करा था, वो उसी स्क्रीन पर होगा।
And he will go on prancing proud and unafraid. और वो जो टाइगर है वो प्राउड भी होगा, वो किसी से डरा हुआ भी नहीं होगा, and he will live you know happily, quietly and bold life जिएंगे, बहुत ही शिवलरिक लाइफ जिएंगे अपने फॉरेस्ट में। जो लाइफ हमेशा से हमारी आंट जेनिफर जीना चाहती थी, life free of you know वो बोझ से जी, बोझ से दूर रहना चाहती थी, और वो बोझ उनको उनकी शादी लगती थी। राइट एवरीवन, हमने बहुत ब्यूटीफुली इस वर्ड इन, इन तीन पैराग्राफ को समझा बहुत अच्छे से कि फर्स्ट पैराग्राफ में तो एड्रीन रिच ने हमको समझाया कि टाइगर के क्या क्या फीचर्स हैं, राइट। सेकंड में हमने समझा कि जो हमारी आंट जेनिफर हैं वो क्या महसूस करती हैं, राइट। अब थर्ड में हमने उनको कंक्लूड कर दिया कि अरे वो तो ज-, जैसे भी जी रही थी हमारी आंट जेनिफर, वो तो जी ली, ओके, वो मर भी गई, लेकिन जिस लाइफ को जिस हिसाब से वो जीना चाहती थी वो लाइफ वो टाइगर जी रहा है, जो उन्होंने उस पैनल, उस स्क्रीन पर उस टाइगर को एम्ब्रॉयडर करा है। राइट एवरीवन, बहुत ही इजी पोम थी ये। I hope आपको ये पोम बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी और इस पोइट्री के साथ हमारा एंटायर ट्वेल्थ का सिलेबस खत्म हो जाता है। एंड I hope आप लोग वो सभी के सभी चैप्टर्स हमारे फ्लेमिंगो विस्तास के जितने भी आप लोगों के चैप्टर्स हैं, आपकी पोएट्री हैं, सभी अपलोड हो चुकी हैं। उनके आप लोगों के पास डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स भी अवेलेबल हैं। These, these notes and these videos are going to help you a lot. So all the best everyone, do well in your exams, bye bye, take care, अपना ध्यान रखिएगा, नमस्कार।